पे उन्होंने एक बात कही कि ये ना हो bjp के लिए कि 2024 में उनके अपने लोग उनको छोड़ के चले जाएं। मैं सीधा रुख कर लेता हूं, इस पर रिएक्शन लेता हूं। अजय आलोक, जिनको उन्होंने अपना मित्र कहा, कहा मेरे मित्र हैं, मैं तो उनको सुनता रहता हूं। Samrat Chaudhary भी मेरे साथ जुड़ गए हैं, फॉर्मर कैबिनेट मिनिस्टर हैं, कल तक मंत्री थे लेकिन आज फॉर्मर कैबिनेट मिनिस्टर हो गए हैं। आ, आ, मेरे साथ आ, मैं आपसे टिप्पणी चाहता हूं इसके ऊपर। Samrat Chaudhary, अभी शत्रुघ्न सिन्हा कह रहे थे कि अब 2024 की तैयारी होगी, क्या आपको लगता है कि नीतीश ने बाजी पलट दी है?
नहीं, कोई सवाल ही नहीं उठता है दिवाकर जी, एकदम स्पष्ट रहिए, बिहार लोकतंत्र की जननी रही है।
आवाज।
Congress ने जो लंबे समय तक इस देश में राज किया और कई सरकारें उन्होंने बर्खास्त किया, वो सारा इतिहास बिहार जानता है। यहाँ जेपी की यही जेपी की धरती है।
लेकिन यहां, लेकिन सम्राट बाबू, यहां सरकार बर्खास्त नहीं हुई, सरकार आपकी थी, सरकार आपकी थी, लेकिन कल शाम तक आप, आप कल सुबह तक आप मंत्री थे, कल शाम तक आप पूर्व मंत्री थे।
नहीं नहीं, एकदम आप सही बोल रहे हैं कि सरकार से मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री
सरकार आपकी निपटाई नहीं है किसी ने, सरकार आपकी निपट गई है।
बिहार बिहार के मुख्यमंत्री जी को, भाई साहब, बिहार के मुख्यमंत्री जी को आदत हो गई है, ये आदत हो गई कि कभी इधर कभी उधर, कभी इधर कभी उधर की बात होती है।
Congress ने सरकार बर्खास्त नहीं करवाई है आपकी। ठीक है,
नहीं तो कोई आदमी अपने सत्रह साल के मुख्यमंत्री काल में।
अरे आप तो आदत के बाद भी उसके साथ थे ना, उनके साथ थे। दी जीत, जो जीता वही सिकंदर, आप तो आदत के बाद भी उनके साथ थे। लेकिन क्योंकि इसके ऊपर मुझे प्रतिक्रिया लेनी पड़ेगी JDU की, माधव आनंद काफी देर से इंतजार कर रहे हैं। माधव जी, आपको इधर उधर की आदत है, लेकिन कल तक आप जो कह रहे थे amish devgan, आपके पास जो खबर है वो मेरे पास नहीं है, अब तो आप तक भी पहुंच गए, नीतीश जी ने बोल दिया। हमारे सूत्रों पर अब तो भरोसा करेंगे कि दिल्ली की कोई बड़ी प्लानिंग है nitish kumar की, जब उन्होंने 2024 की बात करी।
amish devgan जी, आ, amish devgan जी, एक बात तो मैं बहुत स्पष्टतापूर्वक कहना चाहता हूं कि जनता दल यूनाइटेड का एनडीए से अलग होना और विपक्ष के साथ हाथ मिलाना निश्चित रूप से यह दर्शाता है कि विपक्ष अब एकजुट हो रहा है और जनता दल यूनाइटेड के अलग होने से विपक्ष जरूर मजबूत हुआ है। और आदरणीय nitish kumar जी में जो नेतृत्व की क्षमता है, जो उनकी, जो उनका अनुभव है, निश्चित रूप से उसका फायदा विपक्ष को मिलेगा। जहां तक प्रधानमंत्री की उम्मीदवारी की बात है, ये तो तमाम सभी जितनी विपक्षी पार्टियां हैं सबको तय करना है। अगर सभी विपक्षी पार्टियां चाहती है कि उनके अनुभव का लाभ लिया जाए तो मुझे लगता है इसमें किसी को कोई आपत्ति नहीं होनी चाहिए।
ठीक है, ठीक है, जवाब, जवाब, जवाब। अजय, अजय, अजय आलोक, 30 second rebuttal, 30 second rebuttal on this. Ajay Alok, 30 seconds.
देखिए, <clears throat> मेरी शुभकामनाएं हैं। जिस उम्मीद, जिस उम्मीद से नीतीश जी ने गठबंधन तोड़ा है और 24 के लिए उनको किक लग रहा है, और कि 24 में प्रधानमंत्री का चेहरा बन जाए। अगर ऐसा हो जाए तो बहुत बहुत शुभकामनाएँ। मैं उम्मीद करता हूँ अखिलेश जी की पार्टी इसकी घोषणा कर देगी पहले,
अरे पूछा हमने अधीर रंजन चौधरी ने उन्होंने बोला उन्होंने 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 तो उन्होंने तो इनकार कर दिया उन्होंने बोला राहुल जी हमारे नेता है।
क्योंकि राहुल गांधी के बदौलत वो लोग कुछ कर नहीं पा रहे हैं।
इस अभी तो मैंने शत्रुघ्न सिन्हा से आपसे सवाल पूछा आपके मित्र हैं जिन्होंने बोला अजय लोक मेरे मित्र हैं उन्होंने भी बोला कि वो जनता तय करेगी लेकिन जनता से पहले तो इनको तय करना पड़ेगा लेकिन मैं ब्रेक ले रहा हूं ब्रेक के बाद वापस आ रहा हूं। आप देख रहे हैं Aar paar का ये जोरदार एडिशन।